अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel tasty food by Areeb. तो आज हम यहाँ पर बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सा वेज रेमन सूप। तो सर्दियाँ यहाँ पर आ चुकी हैं, तो इसलिए अब आप लोग सूप बनाना स्टार्ट कर दें। मज़े मज़ेदार से सूप मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा डिफरेंट तरीके से। तो चलिए अपना मज़ेदार सा यहाँ पर रेमन सूप बनाते हैं। आप लोग उसको मैगी सूप भी कह सकते हैं, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। सिंपल सी रेसिपी होगी, वेजिटेबल्स के साथ बनाएंगे हम। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं एक पैन के अंदर यहाँ पर डाल लूँगा वन फोर्थ कप ऑयल। ऑयल शामिल करने के बाद ऑयल को गर्म करूँगा मैं। एक टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दूँगा मैं इसके अंदर और अच्छे से गर्म करूँगा मैं इसको, फ्राई करूँगा एक मिनट के लिए, सौते करूँगा अच्छे से। जब यहाँ पर लहसुन अदरक बिल्कुल अच्छे से सौते हो जाएगा तो मैं यहाँ पर है ना अपनी से है ना हरी प्याज के है ना सफ़ेद हिस्सा ले लिया था मैंने, इसको बारीक चॉप कर लिया था, वो मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया था। ये डाल के मैं यहाँ पर है ना इसको हल्का सा फ्राई करूँगा ताकि थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर में ना आ जाए, इसका कच्चापन दूर हो जाए, इतना फ्राई करूँगा। अब इसके अंदर यहाँ पर चला जाएगा आधा कप चॉप्ड हुई हुई कैरेट्स चली जाएंगी, गाजर डाल दूंगा आधा कप चॉप्ड हुई हुई, एक कप यहाँ पर मैं बंद गोभी शामिल कर दूंगा इसके अंदर और साथ ही इसके अंदर यहाँ पर चली जाएगी आधा कप यहाँ पर शिमला मिर्च डाल दूंगा मैं इसके अंदर, बारीक चॉप्ड हुई हुई बिल्कुल। और यहाँ पर ही मैं साथ डाल दूंगा थोड़ी सी हरी प्याज। अपने मुताबिक आप कोई भी सब्जियाँ इसके अंदर शामिल कर सकते हैं। आप सब्जियाँ ना भी डालें आपके ऊपर है या डिपेंड आप पे करता है। सब्जियाँ आप स्किप करना चाहते हैं स्किप कर दें। तीन से चार मिनट में सारी सब्जियों को अच्छे से फ्राई करूँगा। चैनल पर नए हैं अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, आगे और भी मज़ेदार सी recipes आने वाली हैं। सब्जियां देखें इतने में हमारी सारी अच्छे से पक गई हैं। अब इसके अंदर मैं कुछ मसाले डाल दूँगा, नमक डालूँगा, काली मिर्च डालूँगा इसके अंदर साथ ही, और सफ़ेद मिर्च भी डाल दूँगा और कुटी हुई मिर्च डाल दूँगा। सारे मसालों के इंग्रेडिएंट्स के जितने भी कितने कितने डालनी है स्क्रीन पर मेंशन होंगे। ये सारों मसाले डाल के अच्छे से सौते कर लूँगा। अब पाँच से छः कप मैं इसके अंदर यहाँ पर पानी डाल दूंगा। इतना पानी डालिएगा कि आप लोगों ने मैगी जितनी हमारी बॉयल हो जाए इतना पानी डालिएगा, और अगर आपको थोड़ा ज़्यादा सूप ही रखना हो तो उसके मुताबिक आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। पाँच से छः कप मैं इसके अंदर पानी शामिल कर दूँगा। अब इसके अंदर कुछ मसाले जाएंगे, साथ ही एक टेबल स्पून मैं इसके अंदर चिकन पाउडर डाल दूंगा और साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूंगा एक टेबल स्पून भर के मैगी मसाला। ये होममेड मैगी मसाला है, इसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुका हूँ। ऊपर आई बटन पे लिंक आ रहा होगा, उस पर क्लिक कर लें तो वीडियो आ जाएगी। अब इसके अंदर जाएंगी यहाँ पर कुछ सॉसेस। दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर चिली सॉस शामिल कर दी थी, आप कोई सी भी हॉट सॉस शामिल कर सकते हैं। दो टेबल स्पून ही इसके अंदर जाएगी सोया सॉस। यहाँ पर सोया सॉस शामिल करने के बाद जाएगा इसके अंदर एक टेबल स्पून भर के विनेगर। सॉसेस में बस ये तीन सॉसेज जाएंगी, आप चाहें तो और भी सॉसेस शामिल कर सकते हैं इसके अंदर, जैसे आपकी मर्ज़ी हो। मैंने यहाँ पर देखें इंडोमी का ये वाला नूडल यूज़ किया है, आप चाहें तो कोई और भी नूडल्स यूज़ कर सकते हैं। आप कनौर के यूज़ कर लें या शूप का यूज़ कर लें या मैगी कंपनी का यूज़ कर लें, जो आपके पास अवेलेबल है आप वो इस्तेमाल करें। इसके अंदर कोई मर्ज़ी है, आपकी मर्ज़ी पे मुताबिक है ये। अब मैं यहाँ पर इसके साथ ही डाल दूँगा जो इसके अंदर स्पाइस मिक्स था ना, देखें इस तरीके से था, इसके अंदर दो स्पाइस मिक्स बने हुए थे तो ये मैंने दोनों शामिल कर दिए थे इसके अंदर।
इसको मैं बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लूँगा। सूप बेस हमारा यहाँ पर तैयार हो चुका है। बस अब इसके अंदर अपने है ना मैगी नूडल जाएगा। नूडल केक जो हमारा है वो मैं इसके अंदर अब शामिल कर दूँगा। इसको हमें बस इतना पकाना है कि ये अच्छे से बॉयल हो जाए, अच्छे से सारे noodles खुल जाएँ, कच्चापन noodles का दूर हो जाए। इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। दस मिनट लगेंगे टोटल। इसको मैं मीडियम फ्लेम पर दस मिनट के लिए पकाऊंगा। उसके बाद हमारा सूप तैयार हो जाएगा। अगर पानी कम पड़ जाए इनकेस तो आप पानी और शामिल कर सकते हैं। दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लावर ले लिया था भर के, उसको मैंने आधा कप पानी में घोल लिया है। यह ऑप्शनल है, अगर आप सूप को थिक करना चाहते हैं, थोड़ी कंसिस्टेंसी वाली रखना चाहते हैं थिक वाली, तो आप इसको शामिल करें, वरना आप इसको स्किप कर सकते हैं। दस मिनट के बाद जब noodles अच्छे से पक गए थे तो मैंने अपनी स्लरी इसके अंदर डाल दी मिक्सचर के अंदर, और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगा। सूप की कंसिस्टेंसी देख लेंगे, यहाँ पर हमारा सूप अच्छे से तैयार हो गया है यहाँ पे। अब इसको हम सर्व करेंगे। तो पहले हम लोग है ना एक बोल में नूडल निकालेंगे अपने सारे, थोड़े जितना आपको noodles निकालने हैं नूडल निकालें, और जितना आपने फिर इसके ना सूप साथ सर्व करना है उतना ही आप लोग ऊपर से सूप ऐड करें, आपकी मर्ज़ी है। इसको हम यहाँ पर है ना बॉयल्ड एग्स के साथ सर्व करेंगे। यहाँ पर आप बॉयल्ड एग्स के साथ सर्व करें और थोड़े से ऊपर से ग्रीन अनियन जो हमने बचाई थी वो मैं इसके ऊपर शामिल कर दूंगा। सॉसेज ड्रिजल करें और हमारा मज़ेदार सा फिंगर लेकिन सूप यहाँ पर रेडी है। बहुत ज़्यादा मज़ेदार सा बनता है ये, soulful सा बनता है, बिल्कुल आसान सी रेसिपी है, जल्दी से तैयार हो जाता है। डिनर में आप लोग ये बनाकर बच्चों को दें, बहुत ज़्यादा मज़ेदार सा बनता है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।